हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल CSA instructor में। आज के इस वीडियो में हम लोग computer science engineering diploma third semester के एक सब्जेक्ट COA यानी COA Computer Organization and Architecture के Previous Year Question 2019 के वो 20 MCQ Solve करेंगे जो पूछे गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा होगा semester third CSE COA subject, full marks है 70 और पास मार्क्स है 28। थ्री आवर्स का टाइम है आपके पास। तो ग्रुप ए में आपका choose the most suitable answer from the following options, एक मार्क्स के क्वेश्चन है, 20 MCQs हैं आपके। तो पहला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पे है, पूछ रहा है। तो चलिए पहला क्वेश्चन बताने से पहले बता दूं, ये video diploma in computer science engineering third semester के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो आप लोग देखिए, इस MCQ को Solve करके जाइए तो आपको exam में इसी तरह के MCQ पूछे जाते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, पूछ रहा है dynamic RAM consumes dash power and dash than the static RAM. Question को समझिए, क्वेश्चन कह रहा है डायनेमिक रैम कंज्यूम करता है डैश पावर का और डैश है स्टैटिक रैम से। तो डायनेमिक रैम क्या करता है आपका, लेस पावर कंज्यूम करता है और स्लोअर देन स्टैटिक रैम होता है। क्लियर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका, option C will be the right answer, यानी dynamic RAM consumes less power and slower than static RAM. RAM क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका पूछ रहा है which flag of the 8085 flag register is not accessible to programming directly. तो 8085 क्या है हमारा, एक माइक्रो प्रोसेसर है, उसमें कुछ फ्लैग्स होते हैं, तो उनमें से कौन सा फ्लैग है जो not accessible है प्रोग्रामिंग के थ्रू डायरेक्टली। ऑप्शन ए है जीरो फ्लैग, ऑप्शन बी है कैरी फ्लैग, ऑप्शन सी है ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग और ऑप्शन डी है पैरिटी फ्लैग।
तो कौन सा होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका? Option C will be the right answer, यानी ऑक्सिलरी कैरी फ्लैग। तो ये फ्लैग जो है not accessible to programming directly होता है। समझ में आया? ठीक है, तो कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा our next question, question number third is cache memory के बारे में यहाँ पर पूछ रहा है, कह रहा है cache memory works on the principle, यानी कैच मेमोरी जो है किस प्रिंसिपल पे कार्य करता है। Option A locality of reference, option B locality of data, option C locality of memory, option D locality of references and memory. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका? जल्दी से बताइए जो लोग जानते हैं। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं यार, कमेंट क्या कीजिए, कमेंट करने से क्या होगा, आपको जिस क्वेश्चन का आंसर मालूम है वो आपको परमानेंटली आपकी मेमोरी में स्टोर हो जाएगा। समझ में आया कंप्यूटर की भाषा में? तो कमेंट कीजिएगा तो आपकी मेमोरी में स्टोर हो जाएगा और exam में आसानी से Solve हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A will be the right answer, यानी locality of reference. Cache memory works on the principle of locality of reference. तो थ्योरी आप लोग जरूर पढ़िए, कैच मेमोरी से क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है आपके exam में, Computer Organization and Architecture में। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, बढ़े, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा पूछ रहा है question number four, which of the memory holds the information when the power supply is switch off. यानी निम्न में से कौन सा वो मेमोरी है जो इंफॉर्मेशन को होल्ड करके पकड़ के रखता है जब पावर क्या होता है, पावर सप्लाई ऑफ हो जाता है। क्वेश्चन समझ में आया? अगर नहीं आया होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। फिर से मैं क्वेश्चन बता दूं, निम्न में से कौन सा वो मेमोरी है जो इंफॉर्मेशन को होल्ड करके रखता है कब, जब पावर सप्लाई ऑफ हो जाता है। ऑप्शन ए है डायनेमिक रैम, ऑप्शन बी है स्टैटिक रैम, ऑप्शन सी है ई ई पी रोम होगा यहाँ पर, यहाँ पर ई ई रोम दिख लिखा गया है, ऑप्शन डी है नन ऑफ the above. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपका option C will be the right answer, यानी E E P ROM, electrical erasable programmable read only memory. ठीक है, बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन का आंसर याद हो गया आप लोगों को? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो है हमारा, our next question is number five, Which of the following interrupt is maskable, यानी निम्न में से कौन सा इंटरप्ट जो है वो मास्केबल है। Option A int R, option B R S T seven point five, option C trap, option D both A and B. तो चलिए मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहता हूं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा। मास्केबल और नॉन मास्केबल से रिलेटेड जब MCQ आएंगे तो वहां पर आप लोगों को एक पॉइंट याद रखना है। जब मास्केबल आपको पूछेगा, मास्केबल पूछेगा तो आपको पॉइंट में जो भी है वो सारे आपके मास्केबल इंटरप्ट होते हैं। जैसे R S T six point five, R S T seven point five, ये सब हमारे क्या है, मास्केबल इंटरप्ट है। और आपका ट्रैप हुआ, ये सब क्या है, नॉन मास्केबल इंटरप्ट है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका, option B will be the right answer, यानी R S T seven point five. ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछ रहा है cycle stealing technique is used in, यानी साइकिल स्टीलिंग टेक्निक जो है निम्न में से किसमें यूज होता है। Option A interrupt based data transfer, option B DMA based data transfer, option C polled mode data transfer, option D all of the above. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपका वो है ऑप्शन बी, यानी DMA based data transfer used cycle stealing technique. Clear, समझ में आया? डीएमए क्या होता है हमारा, डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस, डीएमए का फुल फॉर्म होता है आपका। आप लोग थ्योरी पढ़िए, तो इस बार मैं आप लोगों को नहीं बता पाया थ्योरी, इसके लिए सॉरी। अगले सेमेस्टर से मैं आप लोगों को थ्योरी पढ़ा दूंगा, उसके बाद आपका MCQ पढ़ाऊंगा, तो कोई बात नहीं है। अभी आप लोग MCQ देख के जाइए, Previous Year Question, उससे आपको हेल्प मिलेगी आपके exam में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन पूछ रहा है which of the following is not a characteristic of RISC architecture. तो भाई रिस्क क्या होता है, R I S C, reduce instruction set computer, और एक आपका होता है CISC, complex instruction set computer, इसका फुल फॉर्म होता है। रिस्क और सिस्क में आपका डिफरेंस भी पूछा जाता है आपके लॉन्ग टाइप क्वेश्चन या शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में। तो यहाँ पर पूछ रहा है रिस्क से रिलेटेड कैरेक्टरिस्टिक कौन सा नहीं है। ऑप्शन ए है large instruction set, option B है one instruction per cycle, option C simple addressing mode, option D आपका है रजिस्टर टू रजिस्टर ऑपरेशन। तो चलिए नाम से ही यहाँ पर Solve हो जाता है। रिस्क क्या होता है? रिड्यूस इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटर, यानी छोटा छोटा इंस्ट्रक्शन को क्या करेगा वो एग्जीक्यूट करेगा। तो option A will be the right answer. ये जो होता है लार्ज इंस्ट्रक्शन सेट, ये आपका होता है सिस्क में, सी I S C में। तो इसका कैरेक्टरिस्टिक ये नहीं है इसका। क्लियर, समझ में आया? चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका क्वेश्चन नंबर एट पूछ रहा है associative memory is sometimes called as. ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपके यूनिवर्सिटी exam के लिए ही नहीं बल्कि आपके कंपटीशन एग्जामिनेशन जैसे कंप्यूटर साइंस से होता है आपका DRDO, NTRO, ISRO, railway JE, इन सभी exam में ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। एसोसिएटिव मेमोरी का दूसरा नाम या एसोसिएटिव मेमोरी को हम लोग समटाइम्स कभी-कभी क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है content addressable memory, option B है कैच मेमोरी, ऑप्शन सी है मेन मेमोरी, ऑप्शन डी है वर्चुअल मेमोरी। तो ये क्वेश्चन तो मैंने देखा था NTRO exam में पूछा गया था। तो रिस्क सॉरी एसोसिएटिव मेमोरी को हम लोग क्या कहते हैं? सी ए एम, यानी कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी, या शॉर्ट में कैम भी बोलते हैं हम लोग एसोसिएटिव मेमोरी का। तो इसका थ्योरी पढ़ लीजिएगा, हो सके तो exam में एक बार पूछा जा चुका है सेमेस्टर एग्जामिनेशन में, तो थ्योरी भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। क्लियर है? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा पूछ रहा है floating point representation is use to store. Floating point representation जो होता है स्टोर करता है किसका? ऑप्शन ए है इंटीजर्स, ऑप्शन बी है होल नंबर्स, ऑप्शन सी है रियल इंटीजर और ऑप्शन डी है बुलियन वैल्यू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका? तो option C will be the right answer, यानी floating point representation is use to store real integer. तो ये रियल इंटीजर को स्टोर करता है और उसका यूज करता है। क्लियर है? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जैसे आप लोग ones complement to twos complement पढ़े होंगे, वहां पर वहां पर आप लोग देखे होंगे floating point representation, nines complement है आपका, टेंस कॉम्प्लीमेंट है, यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं रियल इंटीजर का। क्लियर? बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन पूछ रहा है what characteristic of RAM memory makes it not suitable for permanent stores. यानी कौन सी वो विशेषता है रैम मेमोरी का जो उसे सुटेबल नहीं बनाता है फॉर किसके लिए? परमानेंट स्टोर्स के लिए। फिर से बता दूं क्वेश्चन, यानी रैम मेमोरी का वो कौन सी विशेषता है जो उसे सुटेबल नहीं बनाता है किसके लिए? परमानेंट स्टोर्स के लिए। ऑप्शन ए है टू बल्की, ऑप्शन बी है अनरिलायबल, ऑप्शन सी है टू स्लो, ऑप्शन डी है इट इज वोलाटाइल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपका वो है option D will be the right answer, यानी इट इज वोलाटाइल। ये क्या है? घुलनशील मेमोरी है। तो ये विशेषता जो है रैम को परमानेंट स्टोर्स के काबिल नहीं बनाता है। समझ में आ रहा है? तो वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो आप लोग लाइक कीजिएगा और जो भी आपके थर्ड सेमेस्टर के दोस्त हैं कंप्यूटर साइंस के उस, उनको शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं यहाँ पर कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड एमसीक्यूज, थ्योरी सभी बताता हूँ, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 11 पूछ रहा है, क्वेश्चन नंबर 11 में आपको पूछ रहा है एन इंस्ट्रक्शन कोड इज, यानी इंस्ट्रक्शन कोड क्या होता है। ऑप्शन ए है an instruction code is sorry an output of a program. क्या इंस्ट्रक्शन कोड एक आउटपुट ऑफ प्रोग्राम है? Option B a group of bits that instructs the computer to perform a specific operation. Option C the digital circuit that instruct the computer to perform a specific operation. Option D none of the above. तो इंस्ट्रक्शन क्या होता है? हम लोग जो इनपुट देते हैं उसको क्या बोला जाता है? इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर के लिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपका option B will be the right answer, यानी an instruction code is a group of bits that instruct the computer to perform a specific operation. यानी इंस्ट्रक्शन कोड जो है आपका एक ग्रुप ऑफ बिट्स है जो कि कंप्यूटर को इंस्ट्रक्ट यानी आदेश देता है कि वो एक स्पेसिफिक ऑपरेशन परफॉर्म करे। समझ में आ रहा है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो है आवर नेक्स्ट क्वेश्चन ही क्वेश्चन नंबर 12 पूछ रहा है द प्रोग्राम काउंटर यानी PC holds the address of. PC का मतलब यहाँ पर प्रोग्राम काउंटर है, पर्सनल कंप्यूटर मत समझ लीजिएगा। The program counter holds the address of, ये तो सभी लोगों को आता होगा। ऑप्शन ए है the instruction is being executed, क्या इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूशन कर शुरू करता है। ऑप्शन बी है the next instruction to be read from memo from memory. Option C है द ऑपरेंड्स। ऑप्शन डी है नन ऑफ द एबव। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है option B will be the right answer, यानी the next instruction to be read from main memory. ये प्रोग्राम काउंटर का डिफिनेशन ही होता है। तो चलिए आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Program counter holds the address of the next instruction to be read from main memory. बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Our next question is question number 13, the function of the control unit in digital computer. यानी कंट्रोल यूनिट आपका जो होता है सीपीयू का एक पार्ट है सीयू, जैसे एमयू होता है memory unit, control unit, ALU arithmetical logical unit. तो यहाँ पर कंट्रोल यूनिट के बारे में पूछ रहा है, the function of the control unit in digital computer is. तो डिजिटल कंप्यूटर में कंट्रोल यूनिट का फंक्शन है। Option A to initiate sequence of micro operation, option B to initiate the execution of a program, option C to stop the execution of a program, option D to shut down the computer. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है आपका option B will be the right answer, यानी आपका कंट्रोल यूनिट क्या करता है, to initiate the execution of a program. Clear, समझ में आया? ठीक है। शॉर्ट में कंट्रोल यूनिट को हम लोग सीयू भी बोलते हैं और ये सीपीयू का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 14 पूछ रहा है, a memory that is the part of a computer, sorry a sorry एक memory that is the part of a control unit is known as. तो वो कौन सा मेमोरी है जो कंट्रोल यूनिट के पास रहता है, उसको हम लोग जानते हैं। ऑप्शन ए है इंटरनल मेमोरी, ऑप्शन बी है एक्सटर्नल मेमोरी, ऑप्शन सी है कमांड मेमोरी, ऑप्शन डी है कंट्रोल मेमोरी। क्वेश्चन समझ में नहीं आया, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। A memory that is the part of a control unit is known as, यानी उस मेमोरी का नाम बताइए जो कंट्रोल यूनिट का पार्ट होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका, वो है आपका कंट्रोल मेमोरी। कंट्रोल मेमोरी दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका रैम और दूसरा होता है रोम। अब समझ में आ गया होगा I hope. तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
You can see our next question is question number 15, a group of 8 bit is known as. इस क्वेश्चन का आंसर सभी को आता होगा, जिनको नहीं आता है उनके लिए तो बहुत ही दिक्कत की बात है। तो 8 बिट का समूह को क्या कहते हैं हम लोग? ऑप्शन ए है निब्बल, ऑप्शन बी है ए बाइट, ऑप्शन सी है एन ऑक्टल, ऑप्शन डी है बोथ बी एंड सी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका? तो वो है आपका option B will be the right answer, a byte. A group of 8 bit is byte. समझ में आया? तो हंड्रेड ट्वेंटी सॉरी दस हज़ार एक हज़ार चौबीस बिट इजकल टू क्या होता है, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। दस सौ चौबीस बिट इजकल टू। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछ रहा है आपका।